ये दुनिया एक रहसिमय जगा है आज तक पूरी तरीके से खोज नहीं जा सकती है आज हमारी दुनिया में छोटे बरे कई जीब मौझूद है जो प्रिथिभी के अलग-अलग हिस्सों में पाये जाते है लेकिन इन में से कुछ जीब बहत अलग होते है तो दिखने में बिल् टेस्टिंग वीडियो की नॉटिफिकरेशन आपके पास सबसे पहले पहुचें चलिए शुरू करते हैं नमबर वान ग्लॉकास एट्लांटिकस जानबर को ब्लू ड्रैगन के नाम से भी जाना जाता है जानबर स्रीप कुछ इंच बड़े होते हैं और इंडियन पैसिफिक सोलोमेंडर भी कहा जाता है और यह दिखने में किसी पॉकीमन की तरह लगता है यह जीप मेक्सिको की अलग-अलग जिलों में पाया जाता है यह अपनी पूरी जिंदगी पानी में ही बिताते हैं इस जीप की आवादी बहुत कम है यह छोटे किलो और मचलियों को जिन्दा रहने के लिए खाता है यह जानवर 18-24 मेहने तक जीते हैं और 15-45 सिंटीमीटर तक लंबे हो सकते हैं नमबर 3 पिंग फैरी आमाडिलो यह आमाडिलो परिवार की सबसे छोटी और प्यारी पजाती है ज्यादातर रेतेली जगा और अर्जिंटिना के घास के मैदान में पाय जाते हैं इस जीब की आखें बहुत छोटी होती है और हलके सुनहरे बाल होते हैं साथ ही सीद पर एक शोल भी लगा होता है यह जीब छोटे कीडो और पत्तों को खाकर जिंदा रहता है और यह 90-500 मिलिमीटर तक बड़े होते हैं यह आर्माडिलो प्रजाती का सबसे छोट अलग है इस जानवर की एक लंबी पूछ है जो बिच्छो की डंग जैसी दिखाए रहती है इसके नुकेले ताथ किसी भी छोटे जानवर को तो टुकड़े कर सकते हैं कहा जाता है कि यह जीब लुठ हो गया है लेकिन बैगानियों ने इसे सुमुद्री की गहराई से जान बिल्कुल किसी जेबरी की तरह है इस जीब को उचल कुट करना और भागना काफी पसंद है यह जीब शाखा हरी होते हैं और घास पत्ते खाकर अपना पेट भरते हैं दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा आप हमें जरूर कमेंट करके बताईए और वीडियो अगर अच् सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा